So welcome to channel once again this is trade with sujeet. आज पहले अपन nifty के डेली एनालिसिस करेंगे एंड then कुछ स्टॉक देखेंगे जो कि इंटरडे पर्पज से होंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं आज के डिस्कशन। से पहले कल अपन ने क्लियरली बात की थी, अगर nifty अठारह छः सौ पच्चीस के ऊपर निकलता है तो अपन बाई करेंगे एंड देन पहला टारगेट रखेंगे अठारह छः सौ पचास से छः सौ अस्सी तक का एंड देन अठारह सात सौ तक में nifty जा सकता है। तो nifty ने ऑलमोस्ट हाई लगाया अठारह छः सौ अस्सी के आसपास का, अठारह छः सौ अस्सी के आसपास का हाई लगाया एंड देन वहाँ से थोड़ा सा प्राइस एक्शन बना के इस तरीके से नीचे आया। जब ये ब्रेकडाउन दे रहा था अपने टेलीग्राम पेज पर मैंने इस चीज़ को अपडेट भी किया था। सो वहाँ से मुझे मैंने क्लियरली बोला था मैं मार्केट में पॉजिटिव साइड नहीं हूँ यहाँ पे, बिकॉज मार्केट का सेंटीमेंट थोड़ा सा सुबह से ही ऐसा लग रहा था कि जो बड़े बड़े सेक्टर जो stocks हैं वो थोड़ा सा पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, बट कैसे भी करके आज मैनेज कर रहे थे। फिर nifty की एक्सपायरी थी तो काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज किया गया और बैंक nifty तो थोड़ा सा वीक लग ही रहा है दो दिन से। सो इस तरीके से थोड़ा बिल्डअप हो रहा था मार्केट में, तो मैंने कहा था कि थोड़ा सा मार्केट में स्ट्रक्चर वीक है। सो क्लियरली अब कल की अगर बात करते हैं तो बाई अपन पहले सीधे करेंगे अठारह छः सौ पचास के ऊपर। कल के लिए अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो अठारह छः सौ पचास के ऊपर ही बाई करेंगे और इस तरीके से बाई करेंगे। जब भी कोई ऐसा प्राइस एक्शन मिले तभी अपन बाई करेंगे, उसके पहले बाई नहीं करेंगे। ओके, और सेलिंग के लिए मैं आपको इंटरडे लेवल्स भी दे दूंगा और इंटरडे लेवल्स क्या होंगे, वो छोटे छोटे लेवल्स होंगे और जो डेली बेसिस के लेवल होते हैं वो बड़े लेवल होते हैं। तो इंटरडे लेवल्स भी दे दूंगा मैं आज आपको। सो इंटरडे लेवल्स की अगर बात करें, कल अगर nifty फ्लैट खुल के अठारह पाँच सौ अस्सी के नीचे निकलता है, फ्लैट खुल के अठारह पाँच सौ अस्सी के नीचे nifty निकलता है तो पहला टारगेट बनेगा अठारह पाँच सौ चालीस, अठारह पाँच सौ चालीस एंड देन अठारह चार सौ अस्सी, ये दूसरा टारगेट बनेगा एंड इवेंचुअली अठारह चार सौ चालीस ये तीसरा टारगेट बनेगा। ये nifty के तीन टारगेट हो सकते हैं। तो nifty कल इंट्राडे में अठारह सौ चालीस तक आ सकता है। अगर इसके नीचे क्लोजिंग मिलती है तो nifty फिर अठारह तीन सौ पचास से लेकर दो सौ पचास तक के आने के लिए रेडी हो सकता है। अठारह चार सौ चालीस के नीचे या चार सौ बीस के नीचे ही क्लोजिंग मिलती है तो क्लोजिंग बेसिस पे बात देखी जाए कि अठारह तीन सौ पचास या दो सौ पचास तक आ सकता है nifty या नहीं। लेकिन अगर फ्लैट खुल के अठारह पाँच सौ अस्सी के नीचे आता है तो पहला टारगेट बनेगा अठारह पाँच सौ चालीस एंड देन अठारह चार सौ अस्सी एंड देन अठारह चार सौ चालीस, ये तीन टारगेट इंट्राडे में कल nifty के आ सकते हैं। ओके, सो ये तो बात हुई nifty की। और वही अपन देख लेते हैं कुछ स्टॉक जो कि आज बहुत सारे मतलब ज़्यादातर stocks की आज एंट्री ट्रिगर नहीं हुई है, लेकिन इसी इसीलिए नहीं हुई बिकॉज मार्केट ही कहीं नहीं गया। तो जब मार्केट ने क्या है घूम फिर के लौट फिर के वहीं खड़ा हो गया मार्केट पूरे दिन में, तो stocks होल्ड कर गया। लेकिन अब अगर कल मूव आता है जैसा कि अपन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, डाउन साइड मूव आता है तो फिर ये स्टॉक कल अच्छा सा प्रेशर दिखा सकते हैं, इसलिए ये कल भी रिलेवेंट रहेंगे। अगर ये वन नाइन टू फोर के नीचे निकलता है कोटक बैंक तो इसमें पहला टारगेट बनेगा अपना one nine one five and then eventually one nine one zero से लेकर वन नाइन जीरो फाइव तक ये आ सकता है। तो उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक इसके टारगेट आ सकते हैं उन्नीस सौ चौबीस के नीचे। तो ये स्टॉक अभी भी थोड़ा सा प्रेशर में है, ऐसा कुछ नहीं है कि। और अडानी पोर्ट थोड़ा सा वॉलेटाइल है, लेकिन ये अभी भी रेलेवेंट है। अगर आठ सौ चौहत्तर के नीचे निकलता है इंटरडे में, एट सेवन फोर के नीचे। यही टारगेट रखें कल वाले अपने एट सिक्स फाइव के और एट सिक्स ज़ीरो के, ये तो दो टारगेट रखेंगे अपन। और मैंने आपको लॉरस लैब में ऑलमोस्ट इक्कीस तारीख को शॉर्ट डाल के बताया था कि इसमें डेंजर है, तो लॉरस लैब आज ऑलमोस्ट दस परसेंट डाउन था। तो जब भी लेवल क्रॉस हो, ऐसा नहीं है कि आज ही लेवल क्रॉस होने चाहिए, अभी आज होते हैं या कल होते हैं वो मुझे नहीं पता होता, लेकिन जब भी लेवल क्रॉस होंगे तब उसका रिलेवेंट हो जाता है वो स्टॉक। एक स्टॉक अपना टाटा केमिकल्स है, टाटा केमिकल्स भी वीक लग रहा है, तो अगर टाटा केमिकल्स 1025 के नीचे निकलता है, 1025 के नीचे, तो पहला टारगेट बनेगा इसमें 1015 एंड then 1010, मतलब हज़ार पंद्रह से हज़ार दस के टारगेट बनेंगे। टाटा केमिकल्स भी थोड़ा सा वीक लग रहा है चार्ट पे, इस तरीके की इसमें एक ट्रेंड लाइन जा रही है और एक तरीके से ये पैटर्न भी हो जाएगा यहाँ पे। तो ये भी स्टॉक थोड़ा सा वीक है, अगर हज़ार पच्चीस के नीचे थोड़ा सस्टेन करता है तो इसमें एक डाउन साइड मूव आ सकता है। ये स्टॉक भी अपने थोड़ा रडार पर रहना चाहिए। आईसीआईसीआई बैंक देख लेते हैं, तो ICICI bank, ICICI bank banking sector सबसे ज़्यादा स्ट्रांगली हेल्ड कर रहा है फ़िलहाल। तो आईसीआईसीआई बैंक अगर फ्लैट खुल के 950 के ऊपर 949.80 मान लो आप, लेकिन 950 या 949.80 के ऊपर निकलता है तो छः से सात रुपये का एसएल डालेंगे, सिक्स टू सेवन रुपीज़ का SL and one ratio two के टारगेट के लिए इसका वेट कर सकते हैं। तो ये स्टॉक बाइंग के लिए ठीक लग रहा है, अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है तो इसको अपन ट्रैक कर सकते हैं, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा वीक लग रहा है, वो स्ट्रॉन्ग लग रहा है, और तो इसको थोड़ा सा अपन रडार में रख सकते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक अपना कोल इंडिया, तो कोल इंडिया भी थोड़ा सा वीक ही है, गैप डाउन दिया एंड then फिर थोड़ी सी रेंज बनाई इसने इस तरीके से, इस तरीके से इसकी रेंज थी एंड रेंज को ब्रेक डाउन दे रहा है फ़िलहाल। तो अगर ये कल फ्लैट खुल के 226.50 के नीचे निकलता है, तो 26.50 या 226 के नीचे, तो एक से दो रुपये का एस एल डालेंगे इसमें, S L and one ratio two का टारगेट के लिए इसका वेट कर सकते हो। ओके, तो ये स्टॉक भी थोड़ा सेलिंग का प्रेशर दिखा रहा है, क्योंकि एक मेजर गैप डाउन हुआ है एंड then थोड़ा सा स्क्वीज हुआ एंड then इसको फिर से ब्रेक कर रहा है। तो ये स्टॉक भी अपने रडार पे होना चाहिए। तो ये भी इसमें सेलिंग का प्रेशर दिख रहा है, अगर दो सौ छब्बीस या दो सौ छब्बीस पॉइंट पचास के नीचे निकलता है तो इसमें एक दो सौ चार रुपये का डाउन साइड आ सकता है। ओके, तो इस स्टॉक को भी ट्रैक करेंगे। So that's it for today. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू. अगर आपको अच्छा लगे तो आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उस चैनल का नाम रहेगा ट्रेड विद सुजीत। सो आप उसको सर्च कर सर्च कर सकते हैं और उस पर जुड़ सकते हो। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, see you, thank you.